नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर आपके अपने चैनल Parag Tailor पर। देखिए दोस्तों, मैंने आपके लिए आज शोल्डर, armhole और गले की चौड़ाई कितनी रखना चाहिए, armhole की गोलाई कितनी रखना चाहिए, इसलिए एक ब्लाउज का चार्ट बनाया हुआ है। और इस चार्ट को किस प्रकार से आप यूज़ करेंगे ये आपको बताया जाएगा पहले, और इसके बाद ही आप इसे यूज़ करेंगे। और ये जो चार्ट है ना आज वाला, ये चार्ट आपको पाँच, छः और सात इंच गले पर ही काम करेगा। अगर आठ, नौ, दस, ग्यारह गला, बारह गला रहेगा तो ये चार्ट आपका फेल हो जाएगा। तो आप इसे बिल्कुल ध्यान रखिएगा कि ये जो चार्ट है ये आपका पाँच, छः और सात गले तक ही काम में आएगा। ठीक है, मैं आपको इसीलिए स्पष्ट पहले बता दे रहा हूँ कि जो भी अपना जैसे ये रहता है ना, जैसे पाँच, छः, सात इंच का गला, इसका जो मेजरमेंट रहता है टोटल अलग रहता है। और जैसे आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह का गला जो रहता है ना, बैक नेक बारह इंच तक, तो वो फिर उसका पूरा गणित अलग हो जाता है। ठीक है, तो आप ध्यान रखेंगे। आप पहले ये वाला जो मेजरमेंट है पूरा जो मैं आपको बताने वाला हूँ, ये पाँच, छः, सात गले तक यूज कर लीजिए और हंड्रेड परसेंट गारंटी है कि इससे आपकी फिटिंग बिल्कुल बरोबर आएगी। और इसके बाद जो नेक्स्ट मैं चार्ट बनाकर डालने वाला हूँ आपके लिए, वो रहेगा मेरा आठ, नौ, दस, ग्यारह। ठीक है, ग्यारह इंच गले तक वो चार्ट काम करेगा। तो इस चार्ट को आप प्लीज़ पाँच, छः और सात गले तक यूज करेंगे। और नेक्स्ट वीडियो जो आएगा ना मेरा, वो चार्ट पर ही आने वाला है, उस पर रहेगा हमारा आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह गला। ठीक है, तो इस वीडियो को करता हूँ शुरू और फिर आपको बताऊंगा कि ये चार्ट को कैसे यूज करना है और क्यों नहीं यूज करना है, वो भी आपको इस वीडियो के माध्यम से बताने वाला हूँ। तो पहले मैं आपको बैक की ड्राइंग बनाता हूँ और बताता हूँ कि इसको क्यों यूज करना चाहिए और क्यों यूज नहीं करना चाहिए। ठीक है, ये चौदह इंच बैक की लंबाई रखी है मैंने, इस पर एक मार्क लगा लेता हूँ यहाँ पर पहले। ये देखिए, मैंने यहाँ पर बैक की एक गोलाई लगाई है। अब हम क्या करते हैं, इस चार्ट में से चॉइस कर लेते हैं बत्तीस साइज को। ठीक है, बत्तीस साइज को चॉइस करने के बाद हम आपको बत्तीस साइज का जो मेजरमेंट आता है ना वो बताता हूँ। देखिए, बत्तीस साइज में अगर गला पाँच, छः या सात है तो आपको क्या करना है, जैसे मैं लगा लेता हूँ यहाँ निशान पाँच इंच पर, छः इंच पर, और ये एक मैंने लगा दिया सात इंच पर। ये हो गया गला। अब इस गले की चौड़ाई कितनी रहेगी हमारी बत्तीस साइज के हिसाब से, बत्तीस साइज के हिसाब से इस गले की चौड़ाई हमारी रहेगी ढाई इंच। ठीक है, यहाँ पर इस ढाई इंच पर से हम ऐसे सीधा एक निशान लगा लेते हैं यहाँ पर। ठीक है, अब क्या करना है, इसका जो शोल्डर रहेगा ना चौड़ा हमारा रहेगा देखिए इसका शोल्डर रहेगा अपना 11 इंच, जैसे हमारा चार्ट है उसके हिसाब से, ठीक है। मैं यहाँ पर 11 इंच इसका शोल्डर रख लेता हूँ। ये मैंने 11 इंच पर शोल्डर रख लिया है, ठीक। अब अपन यहाँ पर जो शोल्डर armhole की लंबाई रखेंगे ना, अपने जो armhole की लंबाई बताई गई है, ये बताई गई है बत्तीस इंच पर साढ़े पाँच इंच, यानी यहाँ पर, ठीक है। मैं यहाँ पर इसको एक मार्क लगा देता हूँ पहले। ध्यान से देखिएगा, बहुत आराम से आपको पूरी जानकारी देने वाला हूँ कि शोल्डर क्यों फेल होते हैं और क्यों फेल नहीं होते हैं, ठीक है। उसी हिसाब से आपको ये चीज़ें मैं बता रहा हूँ। अब देखिए, अगर इतना हमारा रहेगा, पाँच छः गला सात गला भी रहा तो भी चलेगा। तो इसमें क्या रहता है, जैसे बत्तीस इंच चेस्ट है, ठीक है, तो इसमें दो इंच हमको लूजिंग देना पड़ती है, ठीक है। तो ये कितना हो जाता है, थर्टी फोर इंच, ठीक। अब थर्टी फोर का वन फोर कितना आता है यहाँ पर, साढ़े आठ इंच, ठीक। ये मैंने साढ़े आठ रख लिया। अब हम यहाँ से सीधा पहले एक ड्राइंग दे देते हैं नीचे, और ये रहेगा हमारे पास दबाव का, ये हो गया। ये रहेगा हमारा पाँच छः सात का गला कटिंग का ब्लाउज़ का, है ना। तो ढाई इंच गला चौड़ा रखा है और यहाँ पर शोल्डर कितना रखा है हमने, ग्यारह इंच, ठीक है। अब ग्यारह इंच से मैं पहले एक निशान लगाता हूँ यहाँ पर सीधा, ठीक है। अब क्वेश्चन आता है कि कई बार हम ऐसे अंदर करते हैं और कई बार इसको बाहर करते हैं, क्यों करते हैं, ये तीनों चीज़ इस पर बताने वाला हूँ, ठीक है। तो अब हमको क्या करना है, यहाँ से रख लेना है आधा इंच बाहर, कितना, आधा इंच। ये मैंने आधा इंच बाहर रखा है ऐसे। अब ये बोट नेक और जब कॉलर वाला कट्टा है ना, तो मैं क्या करता हूँ, इसको आधा इंच रखता हूँ यहाँ पर अंदर की तरफ और फिर ड्राइंग को यहाँ से घुमा के देता हूँ बाहर, ठीक है। तो वो एक अलग मैटर है, उसे अभी छोड़ देते हैं हम। हम यहीं पर रहते हैं जहाँ पर हम बत्तीस साइज का आपको पाँच छः सात गले का बैग बता रहे हैं। देखिए यहाँ रखा अपन ने आधा इंच बाहर, ठीक है। अब क्या करेंगे, यहाँ से एक इंच रख लेंगे ऐसे, और ये जो बैग की गुलाई है ना, मैं इसको दे देता हूँ। यहाँ से लेंगे हम ऐसे यहाँ पर, और इस गुलाई को मिला लेंगे अपन यहाँ पर, ठीक है। ये आ गई अपनी गुलाई। ये अपना पाँच छः सात गले के लिए गुलाई होगी।
ऐसी, ठीक है। यहाँ से देखिए इस प्रकार, यहाँ से रखा मैंने एक इंच दूरी पर, ठीक है। अब हम इसका armhole नापते हैं। जैसे हमारा बत्तीस साइज का चार्ट है उसके हिसाब से इसका armhole परफेक्ट पंद्रह इंच आ जाना चाहिए। साढ़े चौदह भी आ सकता है किसी का और पंद्रह भी आ सकता है। तो मैंने पंद्रह इंच रखा हुआ है। तो देखिए यहाँ पर ऐसे लगाएंगे हम टेप और ये देखिए इस प्रकार से यहाँ पर देखिए कहाँ पर आ रहा है, इस जगह पर। अब इतना तो हमारा शोल्डर में दबाव जाएगा ना, ठीक है कि नहीं। तो ये पंद्रह इंच मेरा परफेक्ट तैयार आ गया। अब ये जो गुलाई है ना गले की, हम यहाँ से ऐसे दे देंगे। ये देखिए बैक का गला हमारा तैयार हो गया है और ये हमारा बैक तैयार हो गया है। जैसे मैंने आपको इस चार्ट में बताया हुआ है ना, जैसे बत्तीस साइज है, ग्यारह इंच का शोल्डर रहेगा यहाँ पर चौड़ाई, ये है अपना ग्यारह इंच, और साढ़े पाँच इंच का ये जो armhole है ना, ये रहेगा हमारा पॉइंट फाइव जीरो, ठीक है। और इसके गले की चौड़ाई मैंने आपको बताई है ढाई इंच रखना है। ये देखिए पूरा प्रैक्टिकल करा हुआ है, उसी के बाद आपको चार्ट में बता रहा हूँ। ऐसा नहीं कि कुछ भी साइज लगा लगा के चार्ट बता दिया, ऐसा नहीं है। पूरा प्रैक्टिकल किया गया है इसके ऊपर और पूरा ध्यान से इसको यूज किया हुआ है मैंने पहले, फिर आपको अब बता रहा हूँ, ठीक है। और इसका armhole जैसे हमने पंद्रह इंच था तो पंद्रह इंच नाप के आपको बताया हुआ है यहाँ से armhole. और ये जो ऊपर दबाव का था ये एक्स्ट्रा में छोड़ दिया गया है, बरोबर आ गया। ये सभी चीज़ें आपको पूरा ध्यान है। इसी साइज से मैंने क्या किया हुआ है, आपको सारा चार्ट बनाकर बता रहा हूँ, है ना। ये चार्ट को आप कॉपी कर लेना लगे तो वीडियो के ऊपर से स्क्रीनशॉट निकाल लेना और इसे यूज़ करना आपका देखिए बिल्कुल काम में चार चांद लग जाएंगे। और देखिए अब बताता हूँ कि इसे, अब देखिए ये जैसे मैंने कहा आपको कि इसको ऐसे यूज़ कर लेना है, मैंने जो चार्ट बताया है उसके हिसाब से। अब इसको यूज क्यों नहीं करना है, अगर ये गला हमारा जैसे ये पाँच छः सात है, अगर ये आठ आ गया, जैसे यहाँ आठ है, यहाँ नौ है, ठीक है, यहाँ पर दस है, यहाँ पर ग्यारह है, तो ये जो मेजरमेंट है ना पूरा हो जाएगा फेल और आपका जो टोटल ब्लाउज़ है ना वो बिगड़ जाएगा, ठीक है। आपको ये चीज़ का ध्यान रखना है, तभी इस चार्ट को यूज़ करना है, ठीक। मैं नहीं चाहता हूँ कि आपका कभी भी कोई भी ब्लाउज़ बिगड़े, ठीक है ना। तो ध्यान रखेंगे। ये जो बैग मैंने आपको बताया था और ये जो चार्ट बता रहा हूँ, ये पाँच छः सात गले पर यूज होएगा और दस ग्यारह बारह गले पर मेरा नेक्स्ट जो वीडियो आएगा वो चलेगा, ठीक है। तो ध्यान है आपको, यही मैं जो बैग रहेगा ना उस चार्ट में भी ये वीडियो इतना जो अपन बना रहे हैं ना बैग का, ये डालूंगा। तो देखिए अब इसको क्या करते हैं, यहाँ रखते हैं।
अब सबसे पहले क्या है, जैसे आठ नौ दस ग्यारह गला आएगा तो हमको यहाँ पर कितना करना है, दो इंच। गले की चौड़ाई कितनी रहेगी यहाँ पर, दो इंच। लंबाई सेम रहेगी है ना ब्लाउज़ की। अब यहाँ से देखिए ये मेरा आ गया ग्यारह इंच गला, ठीक है। तो ग्यारह इंच पर नीचे गला कितना चौड़ा होएगा, लगभग हम रखेंगे इसको सवा तीन, तीन भी रख सकते हैं, सवा तीन भी रख सकते हैं ना। और यहाँ से ऐसे मिलाएंगे हम लोग इस ड्राइंग को यहाँ पर, ये देखिए ऐसे, ठीक है। ये लाल वाली ड्राइंग आपको दिख गई है। इसी प्रकार से हमको ये मिलाना है। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर दे देंगे गला हमारा गोलाई इस प्रकार, ठीक है। ये गले को गोलाई देकर मैं इसको थोड़ा सा गहरा कर देता हूँ ताकि आपको बिल्कुल आराम से ये मार्किंग समझ में आ जाए, ठीक है। यहाँ रखकर ये देखिए, ठीक है, ये आ गया आपको समझ में। अब क्या करेंगे इसको, जैसे हमने इसको कोई डाउन आउन दिया था क्या, नहीं दिया था, लेकिन इसको करना है हमको डाउन, यानी कितना करना है, आधा इंच, ठीक है। ये इस तरफ डाउन कर दिया आधा इंच। अब इसका जो शोल्डर रहेगा ना, ये भी बत्तीस साइज है, तो बत्तीस साइज में इसका शोल्डर कितना रखना है हमको, बत्तीस साइज में इसका शोल्डर रहेगा पौने दस इंच, यानी साढ़े नौ और एक पॉइंट यहाँ पर, ठीक है। अब इसकी ड्राइंग हम यहाँ से ऐसे सीधे उतार देंगे। देखिए यहाँ पर इस तरफ बड़ा ध्यान से देखिएगा कि क्यों यूज़ करना है और क्यों यूज नहीं करना है। देखिए बत्तीस साइज का इसका जो armhole रहेगा ये रहेगा पाँच इंच। जैसे हमने पिछले बड़े छोटे गले में कितना रखा था, साढ़े पाँच, लेकिन जैसे ही गला डीप होगा तो हम इसको रखेंगे पाँच इंच पर, ठीक है, यहाँ पर ऐसे, ठीक। अब ये चेस्ट कितना है, बत्तीस, ठीक है। यहाँ पर दो इंच लूजिंग दी थी हमने, जो गला छोटा था तब। अब ये लूजिंग यहाँ से कर देंगे हम गायब, और बल्कि ये जो है ना थर्टी टू, इसके बजाय हम जैसा आठ आ रहा है तो बैक को हम रखेंगे सिर्फ साढ़े सात इंच। कहाँ पर, जैसे यहाँ पर देखिए ये मैंने रखा साढ़े सात इंच इस जगह पर, ठीक है। अब मैंने आपको कहा है कि ब्रेक लगाना पड़ता है, तो यहाँ से देखेंगे हम ऐसे आठ इंच हमारा आ गया है। आठ इंच से जो ब्रेक हमारा रहेगा, जैसे आठ है ना हमारा फ्रंट, जैसे आठ चेस्ट आ रहा है वन फोर में, तो यहाँ रखा और ये देखिए इस पर, तो यहाँ से रहेगा, ये जो बड़ी वाली कटिंग कटेगी ना आठ नौ दस ग्यारह, तो इसका यहाँ से बैक कटेगा, लगभग कितना अंदर आ जाएगा, यहाँ से एक इंच अंदर आ जाएगा, यानी कुल में चार इंच कम हो जाएगा ये, ठीक है। तो इसको ध्यान रखना है। और इसकी ड्राइंग देखिए कैसे बनती है। अब इसकी ड्राइंग हम बनाएंगे यहाँ से, कमर उसकी उतनी ही रहेगी और ये जाएगा ऐसे, ठीक है। और यहाँ पर देखिए इस प्रकार से हमने मार्जिन दे दी। अब आपको दिख रहा होगा कि जो पहले वाले की मार्जिन अलग जा रही है और दूसरे वाले की मार्जिन अलग जा रही है, इसीलिए से मैंने आपसे कहा है कि इसको अलग-अलग ड्राइंग देना पड़ती है। अब देखिए जैसे मैंने यहाँ पर कितना आप बढ़ाया था आगे आधा इंच, तो इसको कितना बढ़ाएंगे, मात्र पाव इंच, ठीक है। पाव इंच बढ़ाकर ऐसे निशान लगाएंगे यहाँ पर, ठीक है, पूरा चेंज हो गया। अब इस जो ड्राइंग है ना, इसको हम कैसे करेंगे, यहाँ से जो ये निशान है ना हमारा यहाँ पर का, इससे हमको कितना देना है, एक इंच। ये देखिए यहाँ पर एक इंच रखा मैंने और इस ड्राइंग को अपन यहाँ पर मिला देंगे, ऐसे मिला दिया मैंने, ठीक है। ये जा रही हमारी ड्राइंग यहाँ से। देखिए ध्यान से देखिए, जो पूरा गणित है ना आपको एक्स्ट्रा में समझ में आएगा और इससे आपका ब्लाउज़ कभी भी बिगड़ नहीं पाएगा। अब इसको नापते हैं हम यहाँ पर से ऐसे, देखिए डेढ़ हेम्बर दूर से जहाँ से हमारी सिलाई का दबाव आएगा ऐसे, ये देखिए कितना जा रहा है, ये पंद्रह इंच और एक पॉइंट, ठीक है, पंद्रह इंच एक पॉइंट। हमको armhole कितना चाहिए, पंद्रह इंच चाहिए बत्तीस चेस्ट का, ठीक है। तो इस हिसाब से बिल्कुल हमारा ये बैग है ना परफेक्ट आ जाएगा। लेकिन देखिए कितना चेंज किया गया है इसके अंदर, ये शोल्डर भी कम हो गया है, ये शोल्डर इतनी दूर था, armhole आधा इंच कम किया गया है, यहाँ पर इसे एक इंच कम किया है, फिर भी हमारा पंद्रह इंच का शोल्डर आ रहा है। क्यों आ रहा है मालूम है? ये जो दूर था तो यहाँ पर गया था, ये जो पास आया तो ये अंदर आ गया। इस हिसाब से अगर कटिंग करेंगे ना आप, तो आपका ना तो शोल्डर उतरेगा कभी, ना ही आपके ब्लाउज़ में कभी भी झोल आएंगे। देखिए यहाँ पर से ये निशान और ये जो एक निशान है ना हमारा ये वाला, ये यहाँ पर है, ठीक है। अब ये दोनों निशान अपने आ गए। अब आपको समझना है, जैसे यहाँ पर से आपने रखा दस इंच, तो दस इंच गले की ये ड्राइंग आ गई आपकी। इस जो कटिंग में कहीं परिवर्तन नहीं करना, लेकिन गले में देखिए परिवर्तन हो जाएगा। फिर ये आपका नौ इंच का गला, तो आपने यहाँ से ड्राइंग कर ली, ये देखिए आपका आठ इंच का गला आ गया तो आपने यहाँ से ड्राइंग कर ली, ठीक है। लेकिन जैसे ही आपका गला बना छः सात आठ, यानी यहाँ से, तो फिर आपकी ड्राइंग कहाँ जाएगी, इस जगह पर, यानी ऐसे बाहर। फिर ये वाली ड्राइंग कहाँ जाएगी, ऐसे बाहर। समझ रहे ना आप, आपको ये बात समझ में आ गई। और ये जो ड्राइंग रहेगी ना अपनी लाल वाली, देखिए अपन लाल वाली बनाते अलग से, ये जो ड्राइंग रहेगी हमारी, ये कहाँ जाने वाली है, इस तरफ, है ना। ये वाली ड्राइंग भी कहाँ जाएगी, अंदर होते हुए इस तरफ, और ये ड्राइंग भी हमारी कहाँ जाएगी, अंदर होते हुए इस तरफ, ठीक है। तो ध्यान रखेंगे, ये दो इंच चौड़ा रखेंगे। अगर आपको लगता है कि अपने नौ इंच पर यहाँ पर सवा दो रखना है तो आप रख सकते हैं थोड़ा बहुत, ठीक है, क्योंकि फिर होगी शोल्डर की चौड़ाई कम। तो कई लोग देखिए डेढ़ इंच का शोल्डर भी चौड़ा पहनते हैं, तो उस वक्त क्या करेंगे, हल्का सा ये गला है ना जो, ये ढाई भी अपन कर सकते हैं, ठीक है। कौन से वाला, लेकिन कहाँ तक करेंगे ढाई इंच गला, आठ और नौ तक, ठीक है। ये आठ और ये नौ, दस इंच गला आएगा तो आपको यहाँ पर दो इंच पे आना ही पड़ेगा, ठीक है। ध्यान रखिएगा, अगर इस प्रकार से आप कटिंग करेंगे और इस चार्ट का यूज़ करेंगे तो ध्यान रखिए ये चार्ट आपका कभी भी फेल होने वाला नहीं है। इस चार्ट की हंड्रेड परसेंट गारंटी है और इस चार्ट के माध्यम से आप ब्लाउज़ की कटिंग कर सकते हैं। हम्म, एक थंबनेल ये है, खींच ले कि नहीं, वो तो आ जाएगा उसमें से। देखिए अब मैंने जैसे आपको ये सभी चीज़ें समझाई थी तो आपको समझ में आ गई होगी, और अगर आपको नहीं समझ में आई होगी तो मुझे कमेंट्स बॉक्स पर लिखिएगा। अगर आपको कोई भी डाउट हो, क्लियर करवाना हो तो कमेंट्स बॉक्स पर पूछ लीजिएगा, मैं क्लियर आपको कर दूंगा, ठीक है। और देखिए इसी प्रकार से आपको कटिंग कर, करते रहना है, और अगर आप इसी प्रकार से कटिंग करते जाएंगे हमारे बैक की, तो आपका armhole की लंबाई बरोबर आएगी, गले की चौड़ाई बरोबर आएगी, शोल्डर की चौड़ाई बरोबर आएगी, और armhole की जो गोलाई है ना ये भी बरोबर आएगी। तो कई लोगों का मुझे बहुत दिनों से रिक्वेस्ट था कि भाई इस प्रकार से आप हमको एक चार्ट बना कर दीजिए, तो मैंने ये चार्ट आपके लिए बना दिया है। और दोस्तों अगर आपको कोई भी डाउट हो, क्लियर करना हो तो मुझे ज़रूर कमेंट करिएगा। और देखिए दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आ जाता है तो इसे लाइक ज़रूर करना। मैं देखता हूँ कि आज मैंने इतनी मेहनत करके ये जो वीडियो बनाया है इस पर लाइक आप लोग कितनी देते हैं। देखिए अब इस चार्ट को आपको डायरेक्ट स्क्रीनशॉट भी ले लेना और स्क्रीनशॉट कर कर भी आप देख सकते हैं इसे। तो इस चार्ट को देखिए, मैं आपको बताता हूँ मैंने कैसे बनाया है। ब्लाउज़ का गला है, ठीक है, पाँच इंच, छः इंच और सात इंच, तीन गले तक ये यूज होगा। अगर आप बोटनेक तीन चार बनाएंगे तो ये गले का मैटर आपको काम नहीं करेगा, ठीक है ना। तो पाँच छः सात पर यूज़ करेंगे। इस पर मैंने शोल्डर दिखाया है, armhole दिखाया है, गला बताया हुआ है कितना चौड़ा रखना है और armhole की गोलाई कितनी चौड़ी रखना है। यहाँ पर देखिए जैसे ये साइज है अपनी, ये शोल्डर की चौड़ाई है, ये अपना armhole की लंबाई है और ये अपने गले की चौड़ाई है और ये है armhole की गोलाई। armhole की गोलाई में आधा इंच, पाव इंच बड़ा या छोटा हो सकता है। जब armhole नापते हैं तो नापने पर अपने को मालूम पड़ता है कि कितना armhole गोलाई आता है, लेकिन फिर भी हंड्रेड परसेंट ये जो मैंने लिखा है ये काम करता है, क्योंकि हम कई सालों से इसी प्रकार से कटिंग कर रहे हैं। ठीक है, तो जो इसका नेक्स्ट वीडियो आएगा ना ग्यारह बारह गले का, वो भी ज़रूर देखिएगा चार्ट, और उस चार्ट को भी आप बहुत ध्यान से यूज़ करिएगा। तो मैं पहले इसका बता देता हूँ। जैसे देखिए अट्ठाईस चेस्ट है, साढ़े दस इसका शोल्डर आएगा, पाँच इंच इसकी armhole की लंबाई आएगी, सवा दो इंच रहेगा इसके गले की चौड़ाई, और armhole की गोलाई इसकी रहेगी साढ़े तेरह इंच यानी थर्टीन हाफ। जैसे थर्टी चेस्ट में टेन पॉइंट सेवन फाइव रहेगा शोल्डर और फाइव पॉइंट टू फाइव रहेगा armhole की लंबाई और टू पॉइंट फाइव जीरो रहेगा गले की चौड़ाई और फोर्टीन इंच रहेगा इसका armhole. थर्टी टू चेस्ट में इलेवन इंच रहेगा शोल्डर और फाइव एंड फाइव जीरो रहेगा armhole की लंबाई यानी साढ़े पाँच इंच और टू पॉइंट फाइव जीरो रहेगा गले की चौड़ाई और armhole रहेगा इसका फिफ्टीन इंच। तो देखिए इस armhole को आप पूरा देख लीजिए और इसे यूज करिए, आपके बहुत हेल्प होने वाली है। और दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर पहली विजिट कर रहे हैं, हमारे चैनल को पहली बार देख रहे हैं, तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि हमारे चैनल पर 85% लोग जो बिना सब्सक्राइब करे हुए देख रहे हैं, अगर ये सभी लोग सब्सक्राइब कर लेंगे तो अपने चैनल पर कई सब्सक्राइबर बढ़ जाएंगे। तो आप सभी से रिक्वेस्ट है कि जो भी इस वीडियो को देख रहा है इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। बहुत काम की चीज़ें मैं आपको लेडीज़ काम से संबंधित सिखाने वाला हूँ, बहुत सारी आपको आगे सुविधा देने वाला हूँ और आपको नोटिफिकेशन रोज़ मिलती रहे, इसीलिए क्या करिए, बेल आइकन का बटन अवश्य दबाइएगा, वहाँ पर ऑल का ऑप्शन आता है तो उसे भी दबाइएगा ताकि आपको पूरी नोटिफिकेशन मिल जाए जो नए नए वीडियो मैं अपलोड करता हूँ डेली। तो दोस्तों मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो के साथ। Thanks for watching.